दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं कंप्लीट बात करने वाला हूं कि D.Pharma के बाद B.Pharma कैसे होता है, किन स्टूडेंट को करना चाहिए, क्या वाकई में D.Pharma के बाद B.Pharma करने से हमारे पास ज़्यादा career option होते हैं, ज़्यादा बेहतर हम अपने लाइफ में कुछ कर सकते हैं। तो यदि आप भी चाहते हैं डिप्लोमा अपना कंप्लीट करने के बाद फार्मेसी में ग्रेजुएशन करना, यानी कि एक डिग्री करना, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, वाकई में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलने वाला है। चलिए फ्रेंड्स करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है Udit Narayan Vishwakarma और स्वागत है आप सभी का Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि दोस्तों आपने हाई स्कूल या इंटरमीडिएट यानी कि 10वीं 11वीं 12वीं से आपका ऐसा प्लान होता है कि आप करोगे फार्मेसी और फार्मेसी कंप्लीट करने के बाद बेहतर कुछ करने वाले हो अपने लाइफ में। लेकिन ये आपको भी पता है कि D.Pharma एक बिजनेस ओरिएंटेड कोर्स है और बहुत से ऐसे हमारे मित्र, ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो डिप्लोमा कंप्लीट करने के बाद या डिप्लोमा में जब पढ़ने लगते हैं तो उनको काफ़ी बेहतर लगता है कि शायद से शायद ये मेरे लिए ही है। तो यदि आप D.Pharma कंप्लीट करते हो तो आपको फार्मेसी का एक बहुत ही बेसिक सा डिप्लोमा सर्टिफिकेट यानी डिप्लोमा कोर्स मिलता है। उसके बाद आप अपना बिजनेस ओपन कर सकते हो। ज़्यादातर जगह जॉब के भी बहुत से ऑप्शन है, just like hospital pharmacy, railway pharmacy या बहुत कुछ, लेकिन उसके बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं। लेकिन जब बात करते हैं फार्मेसी में बहुत ही बेहतर जॉब की या अच्छे career option की, जैसे ड्रग इंस्पेक्टर यानी ग्रेजुएशन कंप्लीट रहेगा तभी आप अप्लाई कर सकते हो, या किसी बेहतर कंपनी में अच्छे पोस्ट पे जॉब पाना, तो D.Pharma से आपका काम नहीं चलता है। वहां पे ज़्यादातर जगह B.Pharma डिग्री यानी बैचलर डिग्री ग्रेजुएशन की जरूरत पड़ती है इन फार्मेसी यानी B.Pharma. और जब आप अपना D.Pharma कंप्लीट कर चुके होते हो और आप चाहते हो B.Pharma करना, तो आपको B.Pharma के सेकेंड ईयर में यानी B.Pharma के थर्ड सेमेस्टर में डायरेक्ट एडमिशन मिलता है। एक साल आपको टाइम अपना वेस्ट नहीं करना पड़ता है और आप दो साल D.Pharma कंप्लीट करके फार्मेसी के बारे में काफ़ी कुछ समझ चुके होते हो। तो जब आप डायरेक्ट B.Pharma के सेकेंड ईयर में जाते हो तो फार्मेसी भी आपको थोड़ा सा आसान लगती है और स्टूडेंट के कंपेयर में। ठीक है डियर, कहने का मतलब यह है कि यदि आप B.Pharma फर्स्ट ईयर में गए, फर्स्ट सेमेस्टर में गए, डायरेक्ट एडमिशन लिए, तो आपको काफ़ी कंफ्यूजन होता है और शायद से शायद आप ऐसा डरते भी हो कि चार साल हमें यहाँ पे देना है, टोटल आठ सेमेस्टर मेरे एग्जाम होंगे। लेकिन वहीं पे यदि आप D.Pharma करते हो तो आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस होता है कि चल कोई बात नहीं मेरे भाई, दो ही साल तो यहाँ पे टाइम देना पड़ेगा, दो साल दो बार एग्जाम देना पड़ेगा। और इसके बाद यदि आपको इंटरेस्ट आता है फार्मेसी में तो आप B.Pharma डेफिनेटली कर सकते हो। यहाँ पर मैं बात करूँ एडमिशन प्रोसेस की, तो Vidyashree college of pharmacy direct admission आपका ले लेगा। यदि आपको चाहते हो भाई D.Pharma के बाद B.Pharma करें, तो इधर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और यहाँ पे भी विद्याश्री कॉलेज का डिटेल आ रहा है, यहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। यह कॉलेज जो है Bengaluru कर्नाटक में है और यदि आपको B.Pharma करना है तो यकीन मानिए इससे बेहतर आपको कॉलेज जो है इधर हाल साल में नहीं मिलने वाले हैं, राइट जी।
बेंगलोर जैसे सिटी में बहुत ही बेहतर जो है college, campus, classroom, library, lab, faculty के साथ यह college आपको है। और इस college के बारे में डिटेल वीडियो आप देखना चाहते हो तो इधर आई बटन में दिया हुआ है वीडियो। college में खुद गया हूँ, मैं खुद विजिट किया हूँ। यदि आपका मन है कि D.Pharma के बाद हम B.Pharma करें तो Vidyashree college of pharmacy आपके लिए एक बेस्ट college हो सकता है। एडमिशन आपका यहाँ पे डायरेक्ट हो जाएगा। आपके पास दसवीं का मार्कशीट होना चाहिए, बारहवीं का मार्कशीट होना चाहिए, diploma first year second year marksheet के साथ सर्टिफिकेट यदि जितना डॉक्यूमेंट आपके पास है तो आप B.Pharma में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो। यहाँ पे किसी प्रकार का परसेंटेज का कि इतना परसेंट होना चाहिए, इतना डिवीजन होना चाहिए, एंट्रेंस एग्जाम दो, ऐसा कोई भी प्रोसेस नहीं है। हम बात करें Vidyashree college of pharmacy की फीस की, तो यहाँ पे आपको फीस देनी पड़ेगी मात्र साठ हज़ार रुपये पर ईयर का फीस। और बाकी डिटेल जानकारी के लिए इस नंबर पे कॉल करो, college का नंबर है, college के मेंबर आपका नंबर रिसीव करेंगे, जो भी आप कॉल करोगे फ़ोन रिसीव करेंगे और आपको डिटेल समझाएंगे कि Vidyashree college of pharmacy से यदि आप करना चाहते हो Lateral Entry एडमिशन लेकर के B.Pharma, तो क्या प्रोसेस है, अगेन हॉस्टल फैसिलिटी वगैरह क्या है, हॉस्टल फीस कितना है, हॉस्टल में किस किस टाइप का आपको खाना मिलेगा, क्या सुविधा है, ये सारा डिटेल। और बाकी वीडियोज को देखना ना भूलिएगा, वीडियोज में मैं खुद डिटेल एक्सप्लेन किया हूँ, क्योंकि Vidyashree college of pharmacy में खुद विजिट किया हूँ। और यकीन मानिए कि D.Pharma से कई गुना ज़्यादा career option या आपके पास करियर अपॉर्चुनिटी होती है B.Pharma करने के बाद। और यदि आप हायर स्टडी चाहते हो कि भाई B.Pharma के बाद हम एम फार्मा करेंगे या फिर हम पीएचडी करेंगे, नाम के आगे डॉक्टर हमें लगाना है, तो भाई B.Pharma ही बेस्ट ऑप्शन है। और इसी के साथ बहुत से स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो पढ़ते पढ़ते जैसे D.Pharma कंप्लीट किए और उनको ऐसा लगता है कि D.Pharma कंप्लीट कर लिए, अब हमें टीचिंग लाइन में जाना है, तब पर भी D.Pharma के बाद कुछ नहीं कर सकते हो, आपको ग्रेजुएट होना ही पड़ेगा। अगेन आपके पास मास्टर डिग्री होना ही चाहिए, एम फॉर्म कंप्लीट होना ही चाहिए, और पीएचडी वगैरह करना चाहोगे तो और भी अच्छी बात है। तो एक कई एडवांटेज हैं, कई बेनिफिट हैं D.Pharma के बाद B.Pharma करने के लिए। उम्मीद है कि आप काफ़ी कुछ सीखे होंगे और Vidyashree college of pharmacy में एडमिशन चाहते हैं तो दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करें, एडमिशन के बारे में इंक्वायरी लें एंड अपना एडमिशन आप ले सकते हैं। ठीक है डियर, उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो अच्छी लगी होगी। B.Pharma करने के क्या क्या फायदे हैं इसको भी आपको समझ में आया होगा। ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी स्टूडेंट को बाय बाय।